हेलो बच्चों, कैसे हो सब? मैं हूं निकिता और मैं स्वागत करती हूं आप सभी का Doubtnut में। तो जल्दी से क्लास में आ जाइए। आज है हमारा Day 17 एंड जैसे कि आप जानते हो हम रोज़ाना इंग्लिश के नए 5 शब्द सीख रहे हैं। और आज मैं आप लोगों के लिए, जैसे कि हमारी कल आपस में बात भी हुई थी कि जो क्विजेज आए हैं वो कुछ इस टाइप के हैं जो कि डिसाइड करेंगे आपके आगे आने वाली क्लासेस का लेवल, कि हम लोग किस लेवल पर जो है वो vocabulary सीखेंगे। हमें थोड़ा सा लेवल डाउन करने की ज़रूरत है या फिर लेवल जो है हमारा बरकरार रखे, लेवल अप करें, वो सब डिपेंड करेगा आज की क्लास पर, आज के क्विजेस पर। I hope आप लोग तैयारी करके आए हो। हाँ जी, good afternoon everyone, good afternoon, good afternoon, good afternoon. How are you all? बढ़िया, कैसे हो सब? बढ़िया हो एकदम? ओके, तो हम लोग शुरुआत में ही क्विजेस करेंगे, ठीक है? हाँ जी, तो जल्दी से एक बार क्लास में आ जाइए आप सब। एंड I hope आप लोग सब तैयारी करके आए हो भाई। Good afternoon Khushi, Daksh, I am fine, Aman is fine, okay fine, that's good, I am ready for quiz, Deepak is ready, Kajal, okay, Daksh, Kangana, Sumit, Khushi, hi everyone, कैसे हो भाई? बढ़िया। ओके, तो मुझे ये बताओ कि आप लोग तैयार हो? आज घर पर कुछ प्रैक्टिस किया, पढ़ाई लिखाई करी? सुबह बहुत से बच्चों ने ग्रामर की क्लास ली होगी, सुबह 11:15 पर ग्रामर की क्लास होती है, तो अगर आप लोगों ने ग्रामर की क्लास ली एंड हम लोग वर्ब्स सीख रहे हैं हमारी ग्रामर की क्लास में, तो I hope आप लोगों को वो चीज़ भी समझ में आई होगी। And after class it is mandatory, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है ये चीज़ कि बेटा आप क्लास के बाद जो है ना, चाहे 15 मिनट बैठो चाहे 20 मिनट बैठो, पर वो चीज़ जो गरम गरम दिमाग में डाली जाती है ना कि अरे ये वर्ड्स हैं, ये उसका मतलब है, उसको थोड़ा सा दिमाग में सेटल डाउन करने के लिए केवल चाहे 15 मिनट दे दो चाहे 20 मिनट दे दो, पर बेटा दो, ठीक है। तो वो चीज़ देखना जो अभी एकदम तैरते हुए दिमाग में आई है ना, जितनी इन्फॉर्मेशन मैंने तुम्हारे दिमाग में डाली नए नए शब्दों से रिलेटेड, वो 2 मिनट 15 मिनट तुम लोग 20 मिनट टाइम स्पेंड करोगे, पढ़ोगे ना, तो वो चीज़ ऐसे दिमाग में बैठ जाएगी और इतने अच्छे से तुम्हें समझ में आएगी, और उसको फिर ईजिली तुम जो है ना क्लास में जो सिखाया गया वो अच्छे से समझ जाओगे, तो आगे फिर चल के कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, डाउट्स भी वहीं के वहीं क्लियर हो जाते हैं। ओके, वेरी गुड दीपक। अच्छा, एमन कुछ बोल रही थी, क्या बोल रही थी? नोटिफिकेशन नहीं आता है ma'am class, this class helps me very much because yesterday I heard and English song, understand all the words, oh my god that's very great. और बहुत ही बढ़िया बात है ये। पता है इंग्लिश, uh, जो लैंग्वेज है, अगर आप लोग अपनी इंग्लिश लैंग्वेज बोलना आप चाहते हो कि आपकी जो वर्ड्स हैं वो भी, स्पोकन uh, इंग्लिश जो है वो भी बहुत अच्छी हो जाए, तो बेटा बहुत ज़्यादा ना वहाँ पर जो असर पड़ता है वो आप किस प्रकार से सुनते हो उस पर भी पड़ता है, ठीक है। तो सुमित, करण एंड एवरीवन, माधुरी, तो ये क्या है कि आप लोग ना अपने इंग्लिश को कैसे सुन रहे हो, कैसे उसको प्रोनाउंस कर रहे हो, उसकी प्रोनाउंसिएशन भी, ये सब कैसे समझ में आएगा? केवल पढ़ने से ना कोई शब्द जो है वो हमें नहीं समझ में आ रहा होता, जब तक हम उसको सुनेंगे नहीं कि इस शब्द को पुकारा कैसे जाता है, तब तक हम उसे नहीं समझ पाएंगे और प्रोनाउंसिएशन नहीं सीख पाएंगे। तो ये ज़रूरी होता है, ठीक है। Thank you so much Liya, fine.
चलो कंगना thanks a lot यार, तुम लोग हो ना मतलब अच्छे बच्चे, you know कहते हैं good students is equal to good teacher. एक अगर अच्छी टीचर है तो that means कि बच्चे जो है वो जो स्टूडेंट्स हैं वो उतने ही अच्छे हैं। मेरी मेहनत अपनी तरफ से कितनी ही हो, अगर सिर्फ मेरी तरफ से मेहनत रही, आपकी तरफ से नहीं रही, तो मैं कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो सकती आपको पढ़ाने में एज अ टीचर। अगर मैं बहुत ही मेहनत के साथ तुम लोग को पढ़ा रही हूँ और उतना ही मेहनत ना डालो, पर थोड़ी सी भी मेहनत तुम अपनी तरफ से कर रहे हो ना, तो मेरा पढ़ाने का जो उद्देश्य है वो मतलब पूरा हो जाता है कि भाई बच्चों को समझ में आया, उन्होंने अपनी तरफ से मेहनत करी, उन्होंने समझा, तो वहाँ पे मैं बोल सकती हूँ कि if I am a good teacher then you all are my good students. Okay thank you. बस इतनी तारीफ नहीं, अब आज के लिए इतनी तारीफ काफ़ी है, मेरे से डाइजेस्ट भी नहीं होगी। तो शुरू करें फिर हम लोग आ गए हैं क्लास में, अटेंडेंस देख लेते हैं कितने बच्चे हैं जो अटेंड कर रहे हैं इस वक्त, क्लास की स्ट्रेंथ कितनी है जल्दी से बता दो भाई, कितने बच्चे क्लास में आ चुके हैं, उसी के साथ फिर मैं क्लास स्टार्ट करती हूँ। हाँ हाँ, अरे तुम लोग देखो मेरी बात का भरोसा करो, ये आपस में जो बच्चे हैं ना क्लासमेट्स, आप लोगों का मजाक बनाते रहते हैं, इधर उधर की बातें करते रहते हैं, तुम लोग इस चीज़ की टेंशन मत लो। मैं बोल रही हूँ बेटा, ये आपकी क्लास जो है ये क्लास सिक्स टू एट के लिए, सिक्स टू एट बल्कि मैं कह रही हूँ ट्वेल्थ क्लास तक के बच्चे, सारे बच्चे जो है ये क्लास ले सकते हैं, जिस जिसको अपनी इंग्लिश जो है इंप्रूव करनी है। You all are welcome, ठीक है, I welcome you all with open hands. आप लोग बहुत इजीली जो है ये क्लास आराम से लो, किसी की बात मत सुनो यार, मैं पढ़ा रही हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको पढ़ने से प्रॉब्लम नहीं, दिक्कत क्या, सीखने की कोई उम्र नहीं होती है। Six seven eight nine tenth eleven twelfth, in fact उसके बाद की भी बच्चे क्लास ले सकते हैं। बहुत ही बढ़िया अनु, वेरी गुड। चलो मैंने आप लोगों का होमवर्क भी देखा, ये भी बहुत एक अच्छी आदत है, ठीक है। तो 1060 बच्चे आ चुके हैं, इसी के साथ अब हम लोग क्लास स्टार्ट करते हैं। एंड हाँ जी, तो हमारा जो है एक स्कॉलरशिप का टेस्ट चल रहा है Doubtnut पे, सिक्स्थ सेवेंथ एट्थ नाइन्थ और टेंथ क्लास के बच्चों के लिए। मैंने देखा बहुत सारे तुम बच्चों ने ना मुझसे पूछा था कि मैम ये जो स्कॉलरशिप टेस्ट है क्या ये फ्री है, इसमें हम रजिस्ट्रेशन कैसे करें, तो क्या ये रजिस्ट्रेशन फ्री है, ये सारी चीज़ें आप लोग मेरे से पूछ रहे थे। तो अ, इसी के बारे में जो है मैं आपको बता रही हूँ बेटा, ये पचास लाख का क्या है, पचास लाख की वर्थ का जो है ये स्कॉलरशिप टेस्ट है, ठीक है। तो आप लोग ना जल्दी से क्या कर लो, इस जल्दी से इस स्कॉलरशिप टेस्ट में रजिस्टर कर लो, फ्री ऑफ कॉस्ट है जहाँ तक मेरे को पता है, जहाँ तक मेरी नॉलेज है। टेस्ट है, टेस्ट के लिए रजिस्टर कर लो, ठीक है। एक फॉर्म है आप लोग को भरना पड़ेगा, वो फॉर्म भर दो, और अगर टेस्ट में जीत गए ना तो पचास लाख तक की स्कॉलरशिप मिलेगी। सोचो, छोटी रकम नहीं होती, ठीक है। सारे सब्जेक्ट्स होंगे six seven eight nine tenth सारे, ठीक है। ये सभी क्लासेस जो हैं, ये पांच क्लासेस छठी से लेकर दसवीं क्लास तक के बच्चे इसको अटेंड कर सकते हैं। तो बेटा मैं तो बोलूंगी पर्सनली कि ऐसा मौका हाथ से मत जाने देना। कर लिया है अंजलि ने, कर लिया है लिया, हाँ जी, इन विच सब्जेक्ट बेटा सारे सब्जेक्ट्स होंगे इसके अंदर, छोटा छोटा थोड़ा थोड़ा हर सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। टेस्ट होगा तो तैयारी तो पूरे तरीके से होनी चाहिए, आपके पूरी पढ़ाई की तैयारी होनी चाहिए। फ्री है, फ्री है, फ्री है बेटा, सब सुन लो, रजिस्ट्रेशन अमाउंट कोई भी नहीं है, आप इसको रजिस्टर करोगे फ्री ऑफ कॉस्ट, तुम्हारी तरफ से एक रुपया नहीं जा रहा। हम बल्कि अगर तुम पढ़ के अच्छे से अव्वल नंबर लेकर आते हो ना, अव्वल आते हो, हम तुम्हें पैसे देंगे, ठीक है। पचास लाख तक की है, छोटी मोटी रकम नहीं है। मम्मी पापा को भी बताओगे ना, ऐसे सीना एकदम चौड़ के, मतलब भूले नहीं समाएंगे वो लोग, खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहेगा अगर तुम लोगों ने इसमें कर लिया अच्छे से परफॉर्म, ठीक है। बढ़िया, आ गया समझ में? कोई भी, मैं तो बोलूंगी क्लास में जितने भी बच्चे अभी हैं ना, साठ पैंसठ जितने भी हैं, वन थाउजेंड सिक्सटी फाइव जितने भी बच्चे हैं, एक भी बच्चा ना छोड़े भाई, मौका हाथ से मत जाने देना, ठीक है। जल्दी से रजिस्टर कर लेना। चलो अब इसी के साथ हम लोग स्टार्ट करें। तो I welcome you all to Doubtnut, सभी का स्वागत है Doubtnut में। And good afternoon kids, I hope आप लोग बहुत अच्छे हो, घर पे सेफ हो, सुरक्षित हो। तो इसी के साथ हम लोग क्लास स्टार्ट करेंगे क्विज के साथ, ठीक है। क्विजेज, new words एंड फिर हम लोग क्विजेस जो हैं वो क्या करेंगे, क्विजेस खेलेंगे। चलो तो स्टार्ट करें क्विज के साथ हमारी क्लास को। वेरी गुड अंजलि, ठीक है। रेडी गाइस, स्कूल तैयार हो? जल्दी से बताओ, फिर मैं क्वेश्चंस लेकर आती हूँ। बेटा ऐप पर जाके, Doubtnut के ऐप पर आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है स्कॉलरशिप का मिल जाएगा, वहां से कर लेना रजिस्टर। चलो तो इसी के साथ सबका ध्यान स्क्रीन पर, बहुत ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ के जवाब देंगे, क्योंकि आज याद है ना ये क्विज जो है आपका डिसाइड करेगा कि आपकी क्लास का लेवल क्या चलने वाला है। तो बिल्कुल भी आज जो है इधर उधर डगमगाना नहीं है। अगर सच में चाहते हो मेहनत करना और इसी तरीके से सीखना तो क्विजेस अच्छे परफॉर्म करना। फाइन, चलो तो थ्री टू वन, ये रहा पहला question. Choose the definition that matches the word. आपको ना डेफिनेशन इन सभी चार ऑप्शंस में से चूज करनी है जो इस वर्ड को मैच करती है। यानी कि डिसरिस्पेक्ट की डेफिनेशन क्या होगी, डिसरिस्पेक्ट का मतलब क्या होता है। ट्रीट प्रॉपरली, किसी को बहुत अच्छे से किसी के साथ बर्ताव करना। डू नॉट ट्रीट प्रॉपरली, किसी के साथ अच्छे तरीके से बर्ताव नहीं करना। या फिर बोथ ए एंड बी दोनों ही सही हैं, या फिर नन ऑफ दी अबव। चलो जल्दी से, टाइम स्टार्ट हो चुका है, ज्यादा टाइम नहीं मिलेगा, इजी सा क्वेश्चन है, तुरंत आंसर आना चाहिए। फाइन, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। Question number two, a synonym for precious. अगर हम किसी चीज को बोले प्रीशियस है, प्रीशियस है वो चीज, तो उसका पर्यायवाची क्या होगा? यानी कि वो चीज वैल्यूएबल है, या फिर वो चीज ऑर्डिनरी है, वो चीज बड़ी ही कॉमन है, या फिर ब्लैंड है। क्या मतलब हो जाएगा? जल्दी से, थर्टी सेकेंड्स का टाइम है आप सभी के पास।
कूल गाइस, जल्दी से चलो एक बार डिस्कस कर लेते हैं हम लोग, जल्दी से आ जाओ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन का क्या आंसर किया, क्वेश्चन नंबर डाल के फिर मुझे आंसर बताओ, और तब तक हम चेक कर लेते हैं कितने परसेंट बच्चों ने सही जवाब दिया है। तो मैं आपको बता दूँ कि डिसरिस्पेक्ट का जो मतलब होता है वो होता है बेटा कि क्या करना, ढंग से बर्ताव नहीं करना। तो ऑप्शन बी कितने बच्चों ने सही सिलेक्ट किया? बाप रे बाप रे बाप रे बाप रे, केवल, हाँ, क्वेश्चन नंबर वन का 74% बच्चों ने ए जवाब दिया है बेटा। ओके, 74% ने बी जवाब दिया है। Okay fine fine, sorry sorry sorry, ठीक है, 74% बच्चों ने सही जवाब दिया है। मैं तो घबरा गई थी दो सेकंड के लिए, मैंने कहा बाप रे बच्चों को ये नहीं पता है। डिसरिस्पेक्ट का क्या मतलब होता है? डिसरिस्पेक्ट का मतलब होता है, चलो हाँ जी, सभी के लिए तालियाँ जिन्होंने ना सही जवाब दिया है, इन सभी 74% बच्चों के लिए a very good round of applause, बहुत बढ़िया ट्राइड। जो बच्चे, जो बाकी की 26% जो बच्चे हैं उन लोगों का गलत हुआ, तो I don't know उनका गलत क्यों हुआ, बट बेटा थोड़ा सा अगर अपनी तरफ से ज़्यादा को पाने की कोशिश नहीं करोगे तो हमेशा उन छोटी चीज़ों में फंस के रह जाओगे। अगर वही एप्पल, बनाना और मैंगो, मंकीज, डोंकीज, इन्हीं सब शब्दों के बीच में फंस के रहोगे तो यही अंग्रेजी रह जाएगी, इससे ऊपर नहीं बढ़ पाओगे। तो अगर आप 26% में आए हो, आपका एक गलत था तो कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, मैं आप लोगों के लिए भी पढ़ा रही हूँ, पर थोड़ा सा अपना एम जो है, उद्देश्य जो है वो ऊँचा करो और कोशिश करो कि यार ये गलत हुआ तो कोई टेंशन नहीं है, मैं अब सीखूँगा और आगे बेहतर परफॉर्म करूँगा, ठीक है। ये माइंडसेट के साथ चलोगे ना तो तुम लोग बहुत ईजिली और बहुत जल्दी और बहुत कम समय में जो है ना इंग्लिश अच्छी कर लोगे, ठीक है। और बाकी 74% ने तो मुझे खुश कर ही दिया। तो डिसरिस्पेक्ट का मतलब होता है बेटा किसी की बेइज्जती करना, ढंग से बर्ताव नहीं करना, ठीक है। तो क्या है ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर होगा, डू नॉट ट्रीट प्रॉपरली। चलो क्वेश्चन नंबर टू का 54% बच्चों ने सही जवाब दिया है। ये डिसअपॉइंटिंग है, ये निराशाजनक बात है बहुत ही ज़्यादा कि आप लोगों को प्रीशियस का मतलब नहीं पता है। अगर मैं बोलूँ this is very precious to me, this, uh, कह सकते हैं this pen is very precious to me, you all are very precious to me, you all are my precious students, इसका मतलब क्या है, मैं आपकी बहुत कदर करती हूँ, आप मेरे लिए बहुत खास हैं, आपकी मेरी ज़िंदगी में कीमत बहुत ज़्यादा है। तो बेटा इस चीज़ को हम वैल्यूएबल कहते हैं। इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा इसका correct answer. A very big round of applause for all those 54% students. उन सभी 54% स्टूडेंट्स के लिए बहुत जोरदार तालियाँ भाई, वेरी वेल डन, बहुत ही बढ़िया। बाकी के जो 50 बच्चे हैं, 50% बच्चे हैं, यानी कि मेरी आधी क्लास पूरी की पूरी, मुझे पता है क्या समझ में आ रहा है, अब शायद मैं सही हूँ यहाँ पर कि आप लोगों को सिनोनिम और एंटोनिम के बीच में आप लोग हो जाते हो कंफ्यूज, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने ना कॉमन और ऑर्डिनरी पे टिक किया है। बेटा सिनोनिम का पता है मतलब क्या होता है? बड़ी ध्यान से मेरी एक बात सुनना। सिनोनिम का मतलब होता है कि जो शब्द का सिनोनिम आपसे बोला गया है, ध्यान से सुनना, जिनको पता है वो भी सुनेंगे, जिनको नहीं पता वो भी सुनेंगे। सिनोनिम का मतलब होता है जिस शब्द का आपसे सिनोनिम मांग रहे हैं, यानी कि उसी के जैसा मतलब किसी और शब्द में भी जहां होता है, सेम मीनिंग, ठीक है। पर्यायवाची क्या होता है? अगर मैं बोलूं कि सूरज का पर्यायवाची बता दो तो सूरज, सूर्य, रवि, है ना, ये सब क्या है बेटा? एक ही अर्थ है, एक ही चीज के बारे में बात हो रहे हैं, अलग-अलग नाम है, बस सेम अर्थ सेम मीनिंग, ठीक है। तो पर्यायवाची क्या है? सिनोनिम का मतलब पर्यायवाची है, आपको सेम मीनिंग ढूंढना है। आप लोग गलती से ऑपोजिट में चले जाते हो। जब ऑपोजिट मीनिंग ढूंढना होता है तब हम एंटोनिम्स बोलते हैं उसको, यानी कि विलोम शब्द, विपरीत शब्द, पर आ, क्या कह सकते हो आप इसको, एंटोनिम्स, विलोम शब्द, विपरीत शब्द, यही तो बोला जाता है, ऑपोजिट वर्ड्स, हाँ जी, ये सब बोला जाता है। तो इसमें कंफ्यूज मत हुआ करो। जब सिनोनिम बोले तो सेम मीनिंग ढूंढो, जब एंटोनिम बोले तो उसका विपरीत अर्थ ढूंढो किस शब्द के अंदर है, ठीक है। ये चीज क्लियर है? कल से नहीं होगी ये गलती। अलग शब्द, हाँ जी, बहुत ही बढ़िया, ठीक है बेटा। फिर स्फूर्ति, दिव्या, ज्योति, सबको समझ में आया? सुष्मिता इज लेट, कल से लेट नहीं होना है बेटा, ठीक है। चलो, तो इसी नोट के साथ अब हम हमारी क्लास को प्रॉपरली स्टार्ट करते हैं और vocabulary के कुछ नए शब्द जो हैं, vocabulary में कुछ नए शब्द ऐड कर लेते हैं, ठीक है। और जिसके क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं ना क्विज में, वो बच्चे अपना एक बार ऐप अपडेट कर लेंगे। तो पहला शब्द जो आज आपके लिए मैं लेकर आई हूँ वो है एपिटाइट। यहाँ पे आपको दिख रहा है ये क्या कर रहा है, क्या समझ में आ रहा है? अच्छा ये देखकर बताओ यहाँ से क्या समझ में आ रहा है? उसे बहुत जोर की भूख लगी है, बहुत सारा खाना खा रहा है वो, इतने सारे बर्गर रखे थे, उसने खाना खाया और डकार भी ले ली। ओके, तो क्या बोलेंगे इसको? हम बोलेंगे appetite. He has a very big appetite, यानी कि उसकी जो भूख है ना वो बहुत बड़ी है। तो हम इसे क्या बोलते हैं? हम एपिटाइट को बोलते हैं भूख, ठीक है। अगर किसी को, किसी की स्मॉल एपिटाइट होती है, किसी की बहुत ही बड़ी एपिटाइट होती है, यानी कि फैटी नहीं बोलेंगे बेटा, फैट का मतलब होता है मोटा, फैटी नहीं, एपिटाइट मतलब कि हंगर, आपकी भूख। देखो मैंने क्या बताया, जब आप बहुत भूखे हो तो आप कहोगे I am starving या फिर I am famished. नहीं, हाँ यहीं पर मेरे को पता था आप थोड़े से गलत जाओगे बेटा। बहुत जोर की भूख लगना, that is क्या होता है, बहुत जोर की भूख लगना होता है कि आप फैमिश्ड हो, मतलब आप बहुत भूखे हो, ठीक है। और जब हम भूख की बात कर रहे हैं कि क्या है कि आपकी भूख कैसी है, ठीक है, आप बहुत ही बड़ी भूख है, मतलब आप बहुत ज़्यादा खाना खा जाओगे, उसे बोलते हैं कि very big appetite. A person's desire to eat food, ठीक है, person's desire to eat food, ये होती है एपेटाइट। हंगर, हंगर और हंगरी में फर्क होता है ना, हंगर यानी कि भूख, हंगरी यानी कि भूखे हो।
ठीक है, तो जब बहुत ज्यादा भूखे हो तो फैमिश्ड बोल देंगे, लेकिन एपेटाइट होती है आपकी भूख, कि आपको कितनी भूख है, किसी को ज्यादा भूख है। अब सोचो आपके सामने बहुत सारा खाना लग दिया है, छोले भटूरे और पता नहीं राजमा चावल, पिज्जा, बर्गर्स, बहुत सारी चीजें हैं। अब हमारे इनके सामने भी इतने सारे बर्गर रखे थे, पर इन्होंने सारे बर्गर खा लिए, यानी कि इनकी एपेटाइट कैसी थी, इनकी भूख कैसी थी, इनकी इनकी भूख बहुत ज़्यादा है, बहुत बड़ी भूख है, ये सब कुछ खा गए। हो सकता है किसी के सामने इतनी सारी चीज़ें रख दो, लेकिन वो इतना सा खाए और बोले कि मेरा तो पेट भर गया, यानी कि उसकी एपेटाइट कैसी है, उसकी भूख कैसी है, उसका पेट कितना खाना समा पा रहा है, उसका पेट कितना खाना मांग रहा है, उसका पेट थोड़ा सा खाना मांग रहा है, यानी कि उसकी जो भूख है वो बहुत ही छोटी है। ठीक है, थोड़ी सी भूख लगी है उसको, फाइन। लेकिन अगर मैं ये, अब देखो यहाँ तो इसकी भूख की बात होगी, लेकिन मैं अगर इस व्यक्ति की बात करूँ कि ये इसको कैसी भूख लगी थी, अगर ये बोले मुझे बहुत जोर की भूख लगी है, मुझे बहुत सारा खाना चाहिए, तो यानी कि उसकी एपेटाइट जो है वो बहुत बड़ी है और उसे बहुत जोर की भूख लगी है, यानी कि वो फैमिश्ड है। समझे यहाँ पर? Very good. A fat man's appetite is always क्या, बिग, ये आप कह सकते हो। अंजलि ने जो ये सेंटेंस बोला वो बहुत ही अच्छा है। अच्छा, नीरज समझ भी गए कि इनका नाम है स्क्वायर पैंट्स। अच्छा, इनका नाम पैट्रिक है, ये कार्टून कैरेक्टर है एक। Lion's appetite is very large, okay good, he has a very big appetite. चलो बहुत ही बढ़िया। A monkey was, I saw a monkey who was appetite. नहीं बेटा, एपेटाइट मतलब कि भूख होना, ठीक है, किसी चीज की भूख। अब क्या है यहाँ पर, I saw a monkey who was hungry या who was famished आप कह सकते हो, तो इसका मतलब हुआ कि मैंने एक बंदर देखा जो भूखा था, लेकिन मैंने एक बंदर देखा जो भूख, ये तो नहीं समझ में आया। इसका मतलब एपिटाइट का मतलब है भूख, और भूखे होने में फर्क होता है ना बेटा। आप क्या हो, आप भूखे हो और आपकी भूख कितनी है, इसमें फर्क है। आप भूखे हो यानी कि आप हंग्री हो, लेकिन आपकी भूख कितनी है, यानी कि आपको कितनी जोर से, you know how much hungry you are feeling, वो चीज़ क्या हो जाती है, उसको जब आप अपनी भूख को नापने तोलने लग जाते हो ना, वहां पे आप इस्तेमाल करते हो फैमिश्ड। ठीक है, very good Kavish, a famished person's appetite is big, बहुत ही बढ़िया। फैमिश्ड पर्सन यानी कि एक भूखे व्यक्ति की जो भूख होती है वो बहुत बड़ी होती है। अब समझे, I have a very small appetite. बहुत ही बढ़िया माधुरी। यहाँ पर अभी तक कवीश का जो है ना, मुझे बहुत ही बढ़िया तरीके से कमेंट लगा, क्योंकि उन्होंने जो अपना शब्द, जो अपना सेंटेंस बनाया उसमें ना दोनों ही शब्दों को बहुत अच्छे से यूज किया कि a famished person's appetite is always big या is very large. ठीक है, यानी कि एक भूखे व्यक्ति की भूख हमेशा ज्यादा होती है। समझे अब आप? अब आप फैमिश्ड का मतलब और भूख का मतलब समझे कि नहीं समझे? फैमिश्ड मतलब कि आप बहुत भूखे हो और एपिटाइट यानी कि आपकी भूख। ठीक है, तो इसमें फर्क होता है, है कि नहीं? वही फर्क जो है एपिटाइट और फैमिश्ड के बीच में होगा। क्लियर?
चलो बहुत ही बढ़िया, यहाँ पे सबको समझ में आ गया है। तो इसी के साथ अब हम क्या करते हैं, हाँ देखो मोहन इज वेरी हंग्री, तो वेरी हंग्री की जगह हम बोल सकते हैं मोहन इज फैमिश्ड, ठीक है। मोहन इज फैमिश्ड यानी कि मोहन बहुत भूखा है, ठीक है। उसकी स्थिति कैसी है, उसकी स्थिति ऐसी है कि वो बहुत भूखा है, तो वहां पे आप फैमिश्ड यूज कर सकते हो। फैमिश्ड ना आपकी भूख की स्थिति बताता है, फैमिश्ड या हंग्री जो है वो आपकी भूख की स्थिति बताता है कि आपकी, आपको भूख कैसी लगी है, बहुत ज्यादा लगी है, है ना। पर आपकी भूख क्या है, यहाँ पे एपिटाइट आपकी भूख होती है कि भाई खाने का कितनी इच्छा रखते हो, ज्यादा खाने की इच्छा रखते हो, कम खाने की इच्छा रखते हो, ठीक है। और पर्सन्स डिजायर, डिजायर मतलब कि इच्छा, तो कैसा खाना खाने की इच्छा है, ज्यादा खाना खाने की इच्छा यानी कि एपिटाइट बड़ी है, या कम खाना खाने की इच्छा यानी कि भूख जो है वो छोटी है। आगे समझ में? मास्टर मेकर तीन बार तो मैंने बताया बेटा। Massive appetite, okay very good. All the, all that walking has given me an appetite, यानी कि इतना देर से जो मैं चल रहा था उसकी वजह से अब मुझे भूख लग गई है ना, उसकी वजह से अब मेरे अंदर एक भूख पैदा हो गई है, ठीक है। अब आप कई बार ना क्या है, अब आप हंगर भी यूज करते होगे एक नॉर्मल अपनी डे टू डे लाइफ में आप एक शब्द का इस्तेमाल करते हो जो है हंगर, ठीक है। वो क्या है, हंगर, यानी कि किसी चीज की भूख। तो आप यहाँ पर क्या बोल सकते हो, आप उसकी जगह पे एपिटाइट का इस्तेमाल कर सकते हो। और एपिटाइट का मतलब होता है भूख, जिसको हम स्पेल आउट करते हैं A double P E T I T E, appetite, ठीक है। ओके क्लियर बेटा, very good Jyoti. A double P A P P E T I T E, appetite, fine. इस तरीके से हम इसको प्रोनाउंस करते हैं। एक बार मेरे साथ तुम लोग घर पे बैठे बैठे एक बार प्रोनाउंस करने की कोशिश करो, क्या बोला जाएगा इसको, appetite, A double P E T I T E, appetite, fine. चलो नेक्स्ट वर्ड पे आ जाते हैं, बसलिंग। अब आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, ये इतनी बड़ी मार्केट है, है ना, और मार्केट लोगों से भरी पड़ी है खचाखच, मार्केट में बहुत हलचल मची हुई है, तो उसको हम लोग बोलते हैं बसलिंग, ठीक है। जो टी है ना यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पे टी जो है बेटा वो टी हल्का सा साइलेंट होता है, बसल, बसलिंग, टी जो है यहाँ पर टी की जो है ना, टी की आवाज ज्यादा अच्छे से उभर कर नहीं आएगी, बस्टलिंग नहीं बोलेंगे इसे, बसलिंग बोलेंगे। फुल ऑफ लाइवली एक्टिविटी, यानी कि बहुत सारी हलचल जहां हो रही हो उसे हम बसलिंग बोलते हैं, ठीक है। पलक, अंजलि, आस्था, टी इज साइलेंट, टी को मत प्रोनाउंस करना, बस्टलिंग मत बोल देना। अच्छा, हम लोग कई बार क्या बोलते हैं, हम लोग ऐसे नाइफ बोलते हैं ना, के एन आई एफ ई, क्या इसे कनाइफ बोला जाता है? नहीं, इसे नाइफ बोला जाता है, के साइलेंट होता है, तो इसलिए आप क्या बोलोगे यहाँ पे, टी को साइलेंट रखना, इसकी, इसकी ध्वनि मत लेकर आना, ऐसे बोल देना बसलिंग, बस खत्म, ठीक है। बस्टलिंग मत करना, वो फिर गलत हो जाएगा।
चलो तो फुल ऑफ लाइवली एक्टिविटी यहाँ पे जा, जाने की बड़ी ही जानदार हरकतें हो रही हों, बहुत ही। अभी जो मार्केट है ये कैसी है, पीपल बसलिंग, यानी कि जो लोग हैं यहाँ पे बड़े ही जानदार तरीके से मार्केट नजर आ रही है, क्योंकि लोग चल रहे हैं, खूब सारी हलचल हो रही है मार्केट में, कुछ गायें खड़ी हैं, इधर से उधर लोग कुछ ना कुछ खरीद रहे हैं, है ना। तो market is bustling, bustling place, market is a very bustling place, बड़ी ही हलचल वाली जगह है जहाँ पे बहुत हलचल होती रहती है, ठीक है। आया समझ में? ठीक है बेटा, जानदार आप कह सकते हो, बहुत ही जानदार, जहां पर what is meaning of bustling Akhil बेटा मैंने लिखा तो हुआ है यहाँ पर फुल ऑफ लाइवली एक्टिविटी, यानी कि जहां पर बहुत सारी जानदार हरकतें हो रही हों, बहुत हलचल हो। Class is bustling with students, यानी कि क्लास में बहुत हलचल हो रही है बच्चों की, ठीक है, शांत नहीं है, बड़ी ही कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ एक्टिविटी हो रही है, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चल रहा है इधर से उधर इधर से उधर, वो क्या है, वो बसलिंग है, ठीक है। Very good Madhuri, when I go to a peaceful place there is no bustling. Traffic road is very bustling, बहुत ही बढ़िया, ट्रैफिक रोड में बहुत हलचल होती है ना, गाड़ियां इधर से उधर जा रही हैं आ रही हैं, हाईवे पे भी होती है। Fish market is a very bustling place, बहुत ही बढ़िया। मच्छी बाजार, कई बार टीचर्स भी बोल देते क्या मछली बाजार बना रखा है क्लास को, जब बहुत इधर उधर हलचल हो रही हो, कोई पेपर प्लेन फेंक रहा है, कोई टेबल पे चढ़ा हुआ है, कोई चिल्ला रहा है, कोई गा रहा है, कोई रो रहा है, बहुत हलचल हो रही है, इधर उधर कुछ ना कुछ एक्टिविटीज हो रही हैं, ठीक है। ओके श्वेता, आया समझ में? वेरी गुड किरण। चलो तो बसलिंग समझ में आया सबको, बसलिंग का मतलब क्या होगा? बहुत बढ़िया, चलिए बहुत ही बढ़िया, ठीक है, मुझे सबके कमेंट्स नजर आ रहे हैं एंड इस बार गलती नहीं है, सबने बहुत ही बढ़िया और बेहतरीन कमेंट्स जो हैं वो अच्छे तरीके से सेंटेंस फॉर्म करा है। चलो देखो अब देख यहाँ पर एक sentence, Brady stepped into the bustling world, यानी कि ब्रैडी ने एक ऐसी दुनिया में कदम रखा जो हलचल से भरा था, है ना। हमारा वर्ल्ड कैसा है, हमारी दुनिया कैसी है, कभी शांत हुई है ये दुनिया? नहीं ना, कुछ ना कुछ चल रहा है। आप अपने घर से बाहर कदम रखो, आपको कैसा दिख रहा होगा, कोई कहीं जा रहा है सुबह आठ बजे के लिए, कोई ऑफिस दौड़ रहा है, बच्चे स्कूल जा रहे हैं, स्कूल बस जा रही है, कुछ ना कुछ हो रहा है इधर से उधर, कोई मार्केट में खड़ा है, कोई बस का इंतजार कर रहा है। तो ये दुनिया कैसी है, हमेशा कुछ ना कुछ हर हलचल होती रहती है इस दुनिया में, है ना, शांत नहीं है हमारा वर्ल्ड। तो वही जो है यहाँ पे एक सेंटेंस आप इस तरीके से फॉर्म कर सकते हो कि ब्रैडी, ब्रैडी यहाँ पर एक लड़का है जिसके बारे में बोल रहे हैं कि उसने कैसी दुनिया में कदम रखा, उसने एक हलचल से भरी दुनिया में कदम रखा जहां पे बहुत ही लाइवली एक्टिविटीज हो रही थी, बहुत ही जानदार हरकतें हो रही थी, ठीक है। भूपेश क्लियर?
वेरी गुड काविश, काविश ने बहुत ही बढ़िया सेंटेंस एक बनाया है। आया समझ में आप लोगों को? तो अभी तक हमने दो वर्ड सीखे, एपेटाइट, एपेटाइट यानी कि भूख, किसी चीज की भूख होना। अब आपको भूख बहुत सी चीजों की हो सकती है, खाने की भूख हो सकती है, है ना। I have a very big appetite to learn new things, यानी कि आपको नई चीज़ें सीखने की भूख हो सकती है कि भाई मुझे दुनिया में बहुत सारी चीज़ें सीखनी है, मुझे शांत नहीं बैठना है, मुझे बहुत नॉलेज चाहिए, है ना। तो उस चीज़ की भी हंगर, उस चीज़ की भी भूख हो सकती है। वैसे ही बसलिंग, बसलिंग मतलब कि हलचल। अब हलचल किसी की लाइफ में बहुत ही ज़्यादा हलचल हो सकती है कि कुछ ना कुछ चलता रहता है, कुछ ना कुछ चलता रहता है। मार्केट प्लेस एक ऐसी जगह है जहाँ पे बहुत सारी क्या होती है, हलचल होती रहती है, इधर इधर उधर इधर उधर कुछ ना कुछ जो है हरकतें हो ही रही होती हैं, ठीक है। ऐसे ही देखो वर्ल्ड, एक बस, बस क्या है, बस की भी बात आप कर सकते हो, बस भी चल रही है, उसमें लोग उतर रहे हैं, चढ़ रहे हैं, कुछ ना कुछ। मेट्रो, ये सारी चीज़ें क्या है, ट्रेन, ये भी ऐसी एक प्लेस है जहाँ पे बहुत सारी हलचल एक्टिविटीज़ आपको मिल जाएगी। एक क्लासरूम ही एग्जाम्पल ले लो, क्लासरूम में भी बहुत एक्टिविटीज़ हो रही होती हैं। क्लियर? चलो, तो ये दो वर्ड्स बहुत अच्छे से समझ में आए। मैं थर्ड वर्ड को लेकर आऊँ आप लोगों के सामने, तैयार हो? चलिए, अच्छा एक एग्जाम्पल बोल सकते हैं हम लोग कि the cricket stadium was bustling with enthusiastic cricket fans. जो क्रिकेट प्लेस है यानी क्रिकेट स्टेडियम है, यानी कि जो स्टेडियम था, ठीक है। अब इंडिया न्यूजीलैंड का कोई मैच वगैरह चल रहा है मैंने सुना है, तो वहाँ पे क्या है, अगर बहुत सारी क्रिकेट फैंस जो है, जितने भी धोनी के फैंस, विराट कोहली के फैंस, अगर वो लोग चले जाएँ स्टेडियम में, तो हम ये कह सकते हैं कि भरा हुआ था, खचाखच खूब हलचल हो रही थी, क्योंकि क्रिकेट फैंस जो थे वो क्या थे, वो पूरा का पूरा स्टेडियम क्रिकेट फैंस की हलचल से और उनकी लाइवली एक्टिविटीज़ से जोश में चिल्ला रहे हैं, अपने क्राउड को, वो जो अपनी टीम को सब लोग सपोर्ट कर रहे हैं, तो उस चीज़ से बसलिंग, वहां पे भी बसल का हम लोग यूज कर सकते हैं, है ना। ठीक है, चलो तो ये दो वर्ड्स हो गए। अब हम थर्ड वर्ड आपके सामने लेकर आ रहे हैं और वो थर्ड वर्ड है लेथार्जिक, सुस्ती, a lack of energy and enthusiasm. Enthusiasm यानी कि जोश की कमी, एनर्जी की, ऊर्जा की कमी, सुस्ती जब छा जाती है। अच्छा, let me test you, मैंने एक ऐसा ही वर्ड आप लोगों को पहले पढ़ाया है, आप बता सकते हो कौन सा वर्ड था वो? देखते हैं कितने बच्चों को याद है। एक ऐसा ही वर्ड जो है मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ, इसी के जैसा मिलता जुलता, काफी ज्यादा हद तक सिमिलर है। तो बताओ बेटा क्या होगा? नीरज, लविश, हाय दिव्यांश, चलो come on. Very good Kavish, sluggish, मैंने आपको बताया था ना एक ऐसा वर्ड स्लगिश, लेथार्जिक और स्लगिश दोनों का मतलब ये होता है। स्लगिश का मतलब क्या हो जाएगा? जब आप में बहुत सुस्ती छाई हुई है। वेरी गुड दिव्या, अनु बहुत ही बढ़िया, ऑफिशियल, दिव्यांश, प्रज्ञा बहुत बढ़िया, ज्योति।
बहुत ही बढ़िया। तो यार मतलब ये कह सकते हैं कि तुम लोग घर पर तो बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर भी रहे हो and you all are paying attention, है ना, सब लोग बड़े ध्यान से क्लास अटेंड कर रहे होते हैं, ये देखकर बड़ी खुशी होती है। तो वेरी गुड एवरीवन, जिन जिनको आंसर पता है। स्लगिश का मतलब भी होता है कि आप में बड़ी ही ना एनर्जी की कमी है, ऐसे कंधे लटका के अजीब तरीके से बैठे हुए हैं क्योंकि सुस्ती छाई हुई है, है ना। He is a sluggish walk, sluggish walk यानी कि जो चाल है वो कैसी है, बड़ी ही झुकी हुई, कंधे झुके हुए, थक गए हैं, थक हार के चूर हैं, ठीक है। तो लेथार्जिक का मतलब भी क्या है कि कैसी स्थिति है, लेथार्जिक यानी कि स्थिति होना, कैसी स्थिति होना, सुस्ती से भरपूर, जहां पे आप बहुत सुस्त महसूस कर रहे हैं, आप में बिल्कुल एनर्जी नहीं है, जोश की कमी है। अब देखो ये जो व्यक्ति है वो शायद काम करते करते इतना थक गया कि वो सोफे पे पूरे सुस्ती के साथ लेटा हुआ है और उसमें बिल्कुल एनर्जी जान नहीं बची है आगे काम करने की। तो क्या है लेथार्जी, लेथार्जी यानी कि सुस्ती एंड लेथार्जिक यानी कि ऐसी स्थिति होना जहां पे आप बहुत सुस्त महसूस कर रहे हो, ठीक है। तो अगली बार अगर आप बहुत सुस्त महसूस कर रहे हैं तो आप क्या बोल सकते हो, I am feeling very lethargic. कैसा महसूस कर रहा हूं मैं, मैं बहुत ही लेजी की जगह लेथार्जिक बोलो कि मैं बहुत लेथार्जिक महसूस कर रहा हूँ, यानी कि बहुत ही सुस्त महसूस कर रहा हूँ, मेरे अंदर बिल्कुल भी एनर्जी नहीं है। तो लेथार्जिक वर्ड बोलते ही सामने वाला समझ जाएगा कि यार इसमें आज नहीं है एनर्जी, ना ही आज इसमें जोश है, बहुत सुस्त महसूस कर रहा है, कोई काम नहीं कर पाएगा। He was feeling lethargic after running a mile. Very good. कि वो कैसा महसूस कर रहा था, बड़ा ही सुस्त महसूस कर रहा था एक मील दौड़ने के बाद। बहुत ही बढ़िया। अच्छा, I felt very lethargic after a very long day. बहुत ही लंबा दिन था, बहुत ही काम किया, उसके बाद मुझे बहुत ही सुस्त महसूस होने लग गया। ये भी हम बोल सकते हैं after the lunch I feel lethargic, after a heavy lunch हम बोल सकते हैं after the meal I could feel lethargy overtaking me, है ना। अगर सोचो भाई तुम लोगों ने मतलब बहुत ही एकदम हैवी खाना खा लिया है, पता नहीं मतलब तला हुआ, हम बोलते हैं ना कि काफ़ी तला हुआ खाना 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 खाया जाए तो आप थोड़े से सुस्त हो जाते हो। तो एक हैवी मील के बाद, एक बहुत सारा खाना खाने के बाद, अब इस सेंटेंस में जो बोला जा रहा है वो ये बोला जा रहा है कि बड़ा ही सारा खाना खाने के बाद, एक हैवी खाना खाने के बाद अब मुझे महसूस हो रहा है कि सुस्ती मेरे ऊपर छा रही है, धीरे धीरे ओवरटेकिंग मी यानी कि मेरे ऊपर छाती जा रही है, सुस्ती जो है वो मेरे ऊपर छा रही है बहुत ही बढ़िया तरीके से, ठीक है, मुझे सुस्ती आ रही है अब। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं। Fine. Due to his obesity, बेटा due to his obesity he is feeling lethargic, he feels lethargic after a very small activity. आप इस तरीके से बोलते हो after doing a very small activity या फिर मिनिमम ऑफ एक्टिविटीज, है ना, वो छोटी से छोटी कोई काम करे क्योंकि वो बहुत ज़्यादा मोटा है, अधिक मोटापा है उसके शरीर में, तो थोड़ा सा भी काम करने की वजह से वो बहुत ही ज़्यादा क्या थका हुआ महसूस करता है। वेरी गुड काविश, बहुत ही बढ़िया। मुझे पहले से पता नहीं क्यों बट मुझे इस चीज़ के लिए अप्रिशिएट और तुम लोगों की तारीफ और सराहना करनी पड़ेगी कि तुम लोग जो है ना कल की क्लास के बाद आज मुझे बहुत इम्प्रूवमेंट दिख रहा है। कल की क्लास में कुछ हाल ऐसे थे कि ज़्यादा जो है ना अच्छे तरीके से सेंटेंसेस नहीं बना पा रहे थे आप लोग और थोड़ी सी सुस्ती थी। कल तुम लोग पूरी क्लास लेथार्जिक मेरे को फील हो रही थी कि पूरी जो क्लास है वो लेथार्जिक फील कर रही है, है ना। बट आज की क्लास में मुझे दिख रहा है कि तुम लोग पता नहीं प्रैक्टिस करके आए हो या फिर आज पूरे जोश में बैठे हैं कि नहीं आज मैम को प्रूव करना है कि नहीं मैम हमारा लेवल जो है इंग्लिश का बहुत अच्छा है। आज की क्लास में परफॉर्मेंस बहुत अच्छी नजर आ रही है। वेल डन, ऐसा रखा करो यार डेली, तो पढ़ाने में भी मज़ा आएगा, पढ़ने में भी मज़ा आएगा। बट ठीक है, अप्रिशिएट करना बनता है, कुछ अच्छा है तो फिर आप लोगों की तारीफ करनी बनती है। वेरी वेल डन, ऐसे रखा करो डेली, ठीक है। तो आज हमने अभी तीन वर्ड सीख लिए हैं, एपेटाइट भूख किसी चीज़ की, और हमने दूसरा वर्ड क्या सीखा है, लथार्जिक का मतलब हम लोगों ने देखा लथार्जिक का मतलब होता है कि सुस्ती, और बसलिंग, बसलिंग यानी कि बहुत ही ज़्यादा हलचल, इधर उधर कोई ना कोई जानदार हरकतें हो ही रही हैं, वो हो जाता है, ठीक है। चलो फोर्थ वर्ड जो है वो है आपका इनोवेटिव। इनोवेटिव क्या होता है? इनोवेटिव यानी कि हम बोलते हैं ना यार कोई इनोवेटिव सा आइडिया दो, इनोवेटिव सा आइडिया यानी कि तरकीब, इनोवेटिव यानी कि नई, बहुत ही नई, हटकर, कुछ एकदम अलग, ठीक है। Introducing new ideas, original and creative in thinking, कोई ऐसा आइडिया रखना, कोई ऐसी चीज रखना जो कि कैसी हो, जो कि बहुत अलग हो, बहुत ही हटके हो, कुछ नया, कुछ ओरिजिनल, कॉपी पेस्ट ना हो, ठीक है। अब जैसे कि इनोवेटिव, अगर मैं बोलूं कि यार चलो हम लोग ना बच्चों कुछ इनोवेटिव करते हैं, इनोवेटिव करते हैं यानी कि कुछ नया करते हैं जो पहले हमने नहीं किया, कुछ ओरिजिनल, कुछ क्रिएटिव, ठीक है, तो वो हो जाता है इनोवेटिव। कई बार इनोवेटिव आइडियाज बोलते हैं कि she is filled with innovative ideas. अगर किसी को ये ना कॉम्प्लीमेंट भी होता है, ठीक है, अगर मैं बोलूं कि she is filled with innovative ideas, ये जो लड़की है ये बहुत ही भरपूर है, किस चीज़ से भरपूर है, इसके पास जितनी भी तरकीबें हैं, जितने भी आइडियाज़ हैं इसके दिमाग में, वो बहुत अलग, बहुत अच्छे, बहुत नए, बहुत हटके हैं, जो कि पहले किसी के पास नहीं आए, ठीक है, तो वो हो जाता है इनोवेटिव कि you are coming up with something that is very unique, one of a kind and original, creative. आप किसी ऐसी चीज के साथ आ रहे हो, किसी ऐसे आइडिया के साथ आ रहे हो जो कि बहुत हटके है, बड़ा ही अनोखा है, बहुत ही ज्यादा अलग है, पहले ऐसा नहीं किया गया है और बहुत ही नया है, ठीक है, उसे हम इनोवेटिव बोलते हैं। Innovative way of doing something, किसी चीज को करने का एक बहुत ही इनोवेटिव तरीका, इनोवेटिव तरीका यानी कि नया तरीका, ऐसा तरीका जो पहले नहीं किया गया हो। तो हम इसको हिंदी में क्या कह सकते हैं, नएपन से संबंधित, ठीक है। इनोवेटिव, कोई भी चीज को अगर आप इनोवेटिव कह देते हो यानी कि वो बहुत ही ज्यादा नएपन से रिलेटेड है, संबंधित है, ठीक है, उसका जो रिलेशन है वो बहुत ही नएपन से है, यानी कि उसमें बहुत आपने दिमाग लगाया, बहुत सोचा समझा और आप किसी ऐसी चीज के साथ आए जो पहले नहीं हुई है एंड बहुत ही ज्यादा अलग है, हटके है, ठीक है। My father always gives me innovative ideas, very good.
नोट कर लिया ऑफिशियल ने, चलो बहुत ही बढ़िया। ही इज़ वेरी इनोवेटिव, ठीक है, एक, एक व्यक्ति भी इनोवेटिव हो सकता है भाई, क्यों नहीं हो सकता, एक व्यक्ति भी इनोवेटिव हो सकता है, यानी कि इनोवेटिव है वो अगर इसका मतलब कि उसके अंदर हमेशा जो है ना बहुत ही चीज़ों को लेकर बहुत ही अलग-अलग जो हैं आइडियाज़, तरकीबें, प्लान्स वो आते रहते हैं, ठीक है, बहुत अलग आउट ऑफ द बॉक्स बोलते हैं ना कि आउट ऑफ द बॉक्स सोचा करो, यानी कि ना बस लिमिटेड चीज़ नहीं सोचनी होती है कि आप लोग लिमिटेड तरीके से सोच रहे हो कि हाँ सुबह उठते हैं, ऐसा करते हैं, ऐसा पढ़ लेते हैं। इनोवेटिव यानी कि कुछ अलग, कुछ हट के ट्राई करना, ठीक है। अब वो चाहे तुम फेल हो चाहे पास हो जाओ वो अलग बात है, वो हम काउंट नहीं करते। इनोवेटिव का बस इतना मतलब होता है कि कुछ अलग करना, कुछ हट के करना, कुछ नया करना, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया, चलो thanks Madhuri and very well done, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़े, इसका सेंटेंस देखते हैं। We have to be creative, हमें बहुत ही क्रिएटिव होना पड़ेगा एंड इनोवेटिव होना पड़ेगा and come up with the ideas, with new ideas all the time. तो हमें अगर आप लोग क्या ऐसे भी बोल सकते हैं कि अगर आप लोग अपनी लाइफ में कुछ अचीव करना चाहते हो तो you have to be creative, आपको बहुत ज़्यादा क्रिएटिव होना पड़ेगा, आपको बहुत अलग-अलग कुछ दिमाग लगाकर अच्छा-अच्छा कुछ सोचना पड़ेगा, इनोवेटिव होना पड़ेगा, यानी कि आपको हमेशा कुछ नया सोचना पड़ेगा, है ना। तभी आप क्या कर पाओगे, तभी आप हर बार कुछ नए आइडिया के साथ आ पाओगे। अब अगर सोचो कि मैं भी अगर अपनी बात करूं तो मैं जब भी आपकी क्लास के लिए प्रिपेयर कर रही होती हूँ तो मैं बहुत इनोवेटिव सोचती हूँ कि यार किस, कौन सा इनोवेटिव तरीका लेकर आए आपको चीज़ें समझाने के लिए, आपकी क्लास के लिए, ताकि आपका जो ध्यान है वो बना रहे। इनोवेटिव का मतलब कोई ऐसा नया तरीका सोचते रहना, मतलब कि बच्चों को कुछ समझाना है तो किस तरीके से एक इनोवेटिव तरीका लेकर आए, एक ऐसा तरीका, एक नया तरीका जो शायद मैंने पहले नहीं किया है और आपके लिए बड़ा ही क्या हो, इंटरेस्टिंग हो, है ना, जो पहले ना किया गया हो, तो कुछ क्रिएटिव हो, तो वो चीज़ हो जाती है इनोवेटिव, ठीक है। आया सबको समझ में? I have a very large appetite for innovative ideas, very good, बहुत ही बढ़िया। किसने बनाया? कंगना, अ, कवीश, अंजलि, बहुत ही बढ़िया बेटा, ठीक है। चलो अब आगे बढ़े और हमारे लास्ट वर्ड पर आ जाए हम लोग। लास्ट वर्ड है डिस्परेट। क्या है? डिस्परेट। इसको कैसे प्रोनाउंस करेंगे? D I S P A R A T E आपकी स्पेलिंग होती है, प्रोनाउंस करेंगे डिस्परेट। एक होता है डेस्परेट, डेस्परेट यानी कि आप किसी चीज के लिए ना बहुत ज्यादा उत्सुक हो, वो हो जाता है बेटा डी ई एस, है ना, D E S P A R A T E. लेकिन ये क्या है? ये है disparate, D I S P A R A T E. यहाँ पे इसमें अंतर है। डिस्परेट का मतलब होता है, इसको बहुत क्लियरली लिख लेना बेटा, दोनों की स्पेलिंग में और दोनों के मतलब में कंफ्यूज मत हो जाना। कहीं डेस्परेट समझ के यहाँ पर लिख दो कि शी इज वेरी डेस्परेट, यानी कि वो बहुत ज्यादा उत्सुक है किसी चीज के लिए। नहीं, ये वो नहीं है, ये अलग है। डिस्परेट का मतलब है हटके, बहुत ही अलग, ऐसा अलग कि आप तुलना ही नहीं कर सकते आपस में उन दो चीजों की, ठीक है। अब जैसे कि यहाँ पे आपको एक पिक्चर दिख रही है, आपको यहाँ पे गोल्डन एग नजर आ रहा है। ये गोल्डन एग जो है पूरे सब चारों ओर से व्हाइट एग्स से घिरा हुआ है। तो ये क्या है? This is disparate, बहुत अलग है, है ना। और आप इनकी तुलना भी आपस में नहीं कर सकते हो। There can't be, क्या है, there is no basis for any comparison, ठीक है। आप इसका कंपैरिजन ही नहीं कर सकते क्योंकि वो बहुत अलग है, it is a very different, ठीक है। तो कोई चीज जो बहुत डिफरेंट हो और कंपेयर ना किया जा सके, उसको आसानी से उसकी तुलना ना की जा सके, उसको हम डिस्परेट कहते हैं। आया समझ में? जल्दी से बताओ। वेरी गुड, ठीक है। तो क्या बोलेंगे कि थिंग्स सो अनलाइक, अनलाइक मतलब कि अगर मैं बोलूं these two things are very similar, यानी कि बहुत ही ज्यादा एक जैसी हैं, लाइक हैं। अनलाइक यानी कि एक जैसी नहीं है, एक दूसरे से बिल्कुल मेल नहीं खाती, बेमेल, ठीक है। तो और तो और वहाँ पर तुलना की भी कोई गुंजाइश नहीं बचती, क्योंकि जब तुलना कैसे करोगे जब भाई जमीन आसमान कोई तुलना है, बेमेल है, है ना, मेल ही नहीं खाते जमीन और आसमान, एकदम ही अलग अलग, रात और सवेरा बिल्कुल ही अलग अलग, भाई एक तरफ एकदम अंधेरा होता है, एक तरफ एकदम रोशनी होती है, कोई कंपैरिजन का कोई मतलब बनता ही नहीं है। तो ये चीजें क्या है, डिस्परेट, भिन्न, बहुत ही ज्यादा डिफरेंट, जहाँ पे बिल्कुल भी किसी भी कंपैरिजन की, किसी भी तुलना की, किसी भी तरीके का कंपेयर आप कर ही नहीं सकते हो, उसमें आपस में बहुत ही अलग हैं, ठीक है। ये हो जाता है आपका डिस्परेट का मतलब। तो अगली बार अगर आप कभी भी जिंदगी में किसी ऐसी चीज के बारे में बात कर रहे हो जो आपको दिखे कि यार ये तो बहुत ही अलग है, मैंने आज तक कुछ ऐसा देखा ही नहीं है और इसकी तुलना भी बाकी चीजों से नहीं कर सकते, तो वो क्या हो गया, आप उसको बोल सकते हो कि दिस इज वेरी डिस्परेट, ठीक है, this thing is very disparate. आया समझ में? अब एक सेंटेंस देखते हैं। The two cultures were so utterly disparate that she found it hard to adapt from one to the other. अब यहाँ पे देखो सेंटेंस में क्या बात हो रही है। Very good Kavish, very good बेटा। अच्छा मेरा एक सेंटेंस है, उसका मतलब समझो। कल्चर होता है संस्कृति, हमारा कल्चर अलग है, भारतीय संस्कृति अलग है, इंडियन कल्चर अलग है, वेस्टर्न कल्चर अलग है, वो जो पश्चिमी संस्कृति है वो एकदम अलग है, ठीक है। वहाँ के रीति रिवाज यानी कि आ, हम बात करें अमेरिका वगैरह, वहाँ के रीति रिवाज एकदम अलग हैं, यहाँ के भारतीय रीति रिवाज एकदम अलग है। तो अगर कोई व्यक्ति वहाँ से उठकर यहाँ पे रहने आए, ठीक है, तो क्या है उसके लिए तो ये रीति रिवाज एकदम अलग है और इसकी तुलना भी नहीं हो सकती है कि नहीं। आप पश्चिमी कल्चर की, वेस्टर्न कल्चर और इंडियन कल्चर को आपस में तुलना कर सकते हो? भाई हम लोग बहुत ज़्यादा रिलीजियस हैं, हमारे रीति रिवाज अलग है, हमारी संस्कृति बहुत अलग है, है ना, और वहाँ की संस्कृति बहुत अलग है। तो देयर इज नो देख, मतलब these two cultures can not be compared, ठीक है, ये आपस में कंपेयर कर ही, करे ही नहीं जा सकते हैं।
और अगर इस एग्जाम्पल के तौर पे बात करे जाए तो एक व्यक्ति के बारे में बात करे जाए जो जहाँ कहाँ से आया, जो मे बी आप फॉर एग्जाम्पल अमेरिका से आया हो और वो इंडिया में आकर सेटल करे, तो उसके लिए क्या है, अब वहाँ पे बोला जा रहा है कि ये दोनों कल्चर आपस में इतने ज़्यादा डिस्परेट है, अटरली यानी कि बहुत ही ज़्यादा डिस्परेट हैं, बहुत ही ज़्यादा अलग हैं, दैट कि she found it hard कि उस लड़की के लिए जो वहाँ से यहाँ पे रहने आई, उस लड़की के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था कि वो क्या कर सके, वो अडेप्ट कर सके फ्रॉम वन टू अदर। यानी कि वो अडेप्ट का मतलब मैंने आपको समझाया था किसी चीज़ में ढाल लेना, कि वो अपने आप को इस संस्कृति के हिसाब से ढाल सके। ये आपके इस सेंटेंस का मतलब है। समझ में आया? The man are these, बेटा दीज बोल रहे हो तो मैन नहीं बोलोगे, दीज बोल रहे हो तो मैन बोलोगे। दीज यानी कि ये सभी आदमी नहीं, ये सभी आदमी यानी कि क्या बहुत सारे आदमी हैं, तो मैन नहीं मैन हो जाता है वहां पे, प्लूरल हो जाएगा ना। डेस्परेट, देखा माधुरी, मैंने यही बोला था बेटा, डेस्परेट अलग होता है। डी ई एस पी, हाँ जी, ये डी ई एस वाला जो है वो डेस्परेट यानी कि आप किस चीज को लेकर बहुत उत्सुक हो। I am desperate to know, please tell me, है ना, मैं बहुत उत्सुक हूँ जानने के लिए, प्लीज मुझे बताओ। वो एकदम अलग है, ये डिस्परेट है, वो डेस्परेट होता है, डेस और डिस में फर्क है, ठीक है। डी ई एस जो है वो डेस हो जाता है, ये डी आई एस है, इसको प्रोनाउंस करोगे डिस्परेट, ठीक है, डिस्परेट। और इसका मतलब होता है बहुत ही अलग होना, जमीन आसमान का अंतर होना, कि तुलना ही नहीं हो पा रही है। तो जैसे कि इसमें मैंने बताया कि दो कल्चर्स में इतनी ज्यादा अंतर था, इतना ज्यादा फर्क था, वो दोनों आपस में इतना अलग थे कि जो व्यक्ति वहां से उठकर यहाँ रहने आया उसके लिए बहुत ही मुश्किल हो गया कि वो उस कल्चर से हमारे भारतीय कल्चर में अपने आप को ढाल सके। ये आपका यहाँ पर एक तरीके से बहुत ही बेहतरीन तरीके से डिस्परेट जो वर्ड है यूज हो रहा है। आया समझ में? I have a very big appetite for disparate and innovative ideas. Very good. मेरी जो भूख है वो बहुत ही अलग और बहुत ही नए आइडियाज़ के लिए है, वो बहुत ही ज़्यादा है। वेरी गुड। यहाँ पे बहुत ही बेहतरीन तरीके से काविश ने एक ही सेंटेंस के अंदर कम से कम तीन चार वर्ड्स जो हैं वो यूज़ कर लिए जो मैंने आज आपको सिखाए। Very good, very good, very good, बहुत ही बढ़िया। चलो आया समझ में? ओके ऑफिशियल, बहुत ही बढ़िया। अभिराज, अहमन, बहुत अच्छे सेंटेंसेस बना रहे हो आप। Planet Earth is very disparate, बहुत ही बढ़िया। किसका था ये? ज्योति। आप planet Earth is very disparate from all the other planets. हाँ जी, तुलना कर ही नहीं सकते हैं, कैसे करेंगे? यहाँ पर लाइफ है, बाकी प्लैनेट्स पर लाइफ नहीं है, खास तौर पे हमारे सोलर सिस्टम में, है ना। तो हम बोल सकते हैं कि our planet Earth is very disparate from the other planets in our solar system. ठीक है, तो मतलब आप लोग समझ गए हो और बहुत ही अच्छे तरीके से यूज भी कर रहे हो। तो आज हमने कौन से नए फाइव वर्ड सीखे हैं? सबसे पहले था, एक बार जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं, एपेटाइट यानी कि भूख।
सेकेंड था बसलिंग, बसलिंग यानी कि हलचल, जहां पर बहुत ज्यादा क्या है, full of lively activities. Third था लेथार्जिक यानी कि सुस्ती, ठीक है, लेथार्जी यानी कि सुस्त, सुस्ती। और आपका फोर्थ वर्ड जो था वो फोर्थ वर्ड क्या था, इनोवेटिव। इनोवेटिव यानी कि नएपन से संबंधित, आप बहुत ही ज्यादा नए आइडियाज एंड बहुत ही अलग कुछ हटके, ठीक है। लास्ट एंड फिफ्थ वर्ड जो है आपका वो है डिस्परेट, यानी कि इतना अलग, दो चीजों का इतना डिफरेंट, इतना अलग होना कि no basis of comparison is left there, कोई भी ना, अ, तुलना करने का कोई बेसिस ही नहीं बचा वहां पर, ठीक है। तो ये पांच वर्ड्स हमने सीखे एंड I hope आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। एक बार एक पोल करवा लेते हैं, उस पोल में ना तुम लोग येस और नो आएगा कि आप लोगों को समझ में आया या नहीं समझ में आया, उसमें येस और नो के हिसाब से आप आंसर कर सकते हो, तो मुझे भी पता चल जाएगा कि क्लास एंजॉय करी तुम लोगों ने या नहीं करी। एंड इसी के बाद फिर हम लोग क्विज खेलेंगे। चलो हो गया, तो एक बार रिजल्ट देख लेते हैं एंड साथ ही साथ तैयार हो जाओ तुम लोग क्विज के लिए। एक दूसरा क्विज लेकर आए हम लोग, क्विज नंबर टू। चलो thank God आज 91% बच्चे बोल रहे हैं कि मैम हमें समझ में आया। So happy to see that. कितनी खुशी हो रही है ना मुझे कि तुम लोगों को समझ में आया ये चीज़। इतना ही जोश और इतना ही अटेंशन जो आज की क्लास में दे रहे हो वो डेली दिया करो। इसी के साथ अब हम लोग एक और जो आपका सेकंड क्विज है वो ले आते हैं, quiz number two. I hope you all are ready. Fine, ठीक है विपिन अभी शेयर करेंगे, पहले तैयार हो जाओ क्विज के लिए। क्वेश्चन नंबर वन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। Choose the correct spelling of the word. आपके सामने एक वर्ड है ऑक्सीजन, उसकी सही स्पेलिंग आपको बतानी है क्या होगी। Option number A O X Y G A N, option number B O X E G A N, option number C O X Y G E N, या फिर option number D O X A G E N. Correct spelling क्या होती है ऑक्सीजन की, जल्दी से उस पर टिक कर दो सही ऑप्शन पे। ओके गाइस, टाइम अप होने वाला है, three two and one, time up. Second question, a collection of maps and geographic information. एक ऐसा कलेक्शन जिसके अंदर आपको सारे मैप्स मिल जाएंगे, सारी जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, उसे हम क्या कहते हैं? Almanac, atlas, dictionary, geographic dictionary. क्या बोला जाएगा उसको? जियोग्राफिक डिक्शनरी, सॉरी, क्या बोला जाएगा? कलेक्शन ऑफ मैप और जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन, एक ऐसी चीज जहाँ पे सारे मैप्स मिल जाते हैं, हर एक चीज के जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन मिल जाती है, कहाँ क्या है, किधर समुद्र है, क्या नहीं है, वो सारी चीजें कहाँ मिलती है आपको देखने को? एल्मनाक में मिलती है, एटलस में मिलता है, डिक्शनरी में आपको ये चीजें मिलती हैं, या फिर जियोग्राफिक डिक्शनरी में मिलती है।
Fine, three two one and time up. चलो क्वेश्चन नंबर वन डिस्कस कर लेते हैं, कितने परसेंट बच्चों ने सही जवाब दिया है। करेक्ट स्पेलिंग जो होती है ऑक्सीजन की गाइस वो होती है O X Y G E N, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। कितने बच्चों ने सही टिक किया ऑप्शन नंबर सी? सिर्फ eighty percent, eighty one percent class को पता है ऑक्सीजन की सही स्पेलिंग, बाकी बच्चों को नहीं पता है। ये तो बहुत ही गलत बात है भाई, ऑक्सीजन की स्पेलिंग नहीं जानते हो आप। दिस इज एसेंशियल, सबसे मेन चीज़ है जिसकी वजह से तुम लोग जिंदा हो, और उसकी स्पेलिंग तक नहीं तुम लोगों को आती है ऑक्सीजन की। चलो तो अभी आज पता चल गई O X Y G E N, ये होती है ऑक्सीजन की सही स्पेलिंग, बाकी सारी गलत थी। क्वेश्चन नंबर टू का जो आपका करेक्ट आंसर है वो केवल 42% बच्चों ने दिया है, आप लोगों को नहीं पता बेटा। कलेक्शन ऑफ मैप्स कहाँ पर आपको सही ये सारी जानकारी कहाँ मिलती है? एटलस बोलते हैं ना हम उसको, जहां पर सारे के सारे हर पूरी दुनिया का मैप मिल जाएगा, हर एक जगह का मैप मिल जाएगा, सारी ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन उसके अंदर लिखी रहती है कि उसका वो जो जगह है वो उसका एरिया कितना है, कितने कहाँ पे समुद्र है, समुद्र की गहराई क्या है, पहाड़ कौन से कहाँ पर है, ये सारी चीज़ें कहाँ एटलस में देखने को मिलता है, है कि नहीं? भूल गए? ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है एंड 42% ने सही जवाब दिया है, तो this is not at all right और this is not at all the way. आप लोग क्विज अगर ऐसे परफॉर्म करोगे तो सही नहीं है, ठीक है। बट एटलस जिनको नहीं पता था, बाकी के 50 से भी ज़्यादा परसेंट क्लास को यही नहीं पता है। चलो आई होप आज पता चल गया होगा, एटलस बोला जाता है उसको, ठीक है, फाइन। तो क्लास में मज़ा आया बिकॉज मुझे बहुत ही मज़ा आया आप लोगों को ये नए पांच शब्द सिखाने में। आई होप आप लोगों को भी आया होगा उतना ही मज़ा इन नए पांच शब्दों को सीखने में। स्कॉलरशिप का जो टेस्ट के बारे में आप पूछ रहे हो, वो स्कॉलरशिप का टेस्ट बेटा जब भी होगा 27 जून, जैसे कि है 27 जून से पहले पहले तुम लोग रजिस्टर कर दो। आज 25 तारीख है, दो दिन का समय है, फ्री ऑफ कॉस्ट में रजिस्ट्रेशन है, जल्दी से कर देना। सिक्स टू टेंथ क्लास के जो बच्चे हैं वो क्या करेंगे, वो इसको रजिस्टर कर देंगे, ठीक है। तो सारे बच्चे कर देना, एक भी मत छोड़ना। बाकी जो मेरी क्लासेस हैं वो रोज़ाना ग्यारह पंद्रह पर हो रही होती है सुबह और एक बजे हो रही होती है दोपहर में। सुबह हम सीखते हैं आपकी ग्रामर और दोपहर में हम लोग vocabulary के कुछ नए शब्द सीख रहे होते हैं, यानी कि इंग्लिश के नए शब्द सीख रहे होते हैं, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ होमवर्क आज के लिए नहीं है, बस क्या है इतनी सी रिक्वेस्ट है कि यही जोश और यही जो स्पिरिट है वो बरकरार रखो। अगर होमवर्क में आप लोग करना चाहते हो तो जो आज मैंने वर्ड सिखाए उन सभी शब्दों के पांच पांच सेंटेंसेस लिख कर लाना, ठीक है। सभी वर्ड्स के फाइव सेंटेंसेस यानी कि ट्वेंटी फाइव सेंटेंसेस इन टोटल आप लोग लिख कर लाओगे एंड ग्रुप पे सेंड कर देना, मैं चेक कर लूँगी। तो चलते हैं, फिर मिलेंगे कल की क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care and thank.